सब्सक्राइब कीजिए the perfect classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 24 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। class 8 की worksheet है, विषय है हिंदी। 17 दिसंबर 2020 की worksheet है। विद्यार्थी अपना नाम लिख लेंगे, कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे। टॉपिक है बच्चों अकबरी लोटा। आप worksheet स्टार्ट करते हैं। लेकिन जब चार दिन ज्यों त्यों में ही यूं ही बीत गए और रुपयों का कोई प्रबंध न हो सका, तब उन्हें चिंता होने लगी। किसकी बात हो रही है? लाला झाऊलाल ने, क्योंकि उन्होंने कहा था एक हफ्ते के अंदर वो अपनी पत्नी को ढाई सौ रुपये देंगे। लेकिन जब चार दिन निकल गए और कोई प्रबंध नहीं हुआ, तब उन्हें चिंता होने लगी। प्रश्न अपनी प्रतिष्ठा का था, अपने ही घर में अपनी साख का था। देने का पक्का वादा करके अगर अब न दे सके तो अपने मन में वह क्या सोचेगी, उसकी नज़रों में उसका क्या मूल्य रह जाएगा। अपनी वाहवाही की सैकड़ों गाथाएं सुना चुके थे, अब जो एक काम पड़ा तो चारों खाने चित हो रहे हैं। ये पहली बार उसने मुंह खोलकर कुछ रुपयों का सवाल किया था। इस समय अगर दम दुम दबाकर निकल भागते हैं तो फिर उसे क्या मुंह दिखाएंगे। ठीक है, खैर एक दिन और बीता। पांचवें दिन घबराकर उन्होंने पंडित बिलवासी मिश्र को अपनी विपदा सुनाई। संयोग कुछ ऐसा बिगड़ा था कि बिलवासी जी भी उस समय बिल्कुल खुक्स थे। उन्होंने कहा, मेरे पास तो है तो नहीं, पर मैं कहीं से मांग जांच कर लाने की कोशिश करूंगा और अगर मिल गया तो कल शाम को तुमसे मकान पर मिलूंगा। डामल फांसी ना कर देगी, केवल ज़रा सा हंस देगी, पर वह कैसी हंसी होगी, कल्पना मात्र से झाऊलाल में मरोड़ पैदा हो जाती थी। आज शाम को पंडित झाऊलाल छत पर टहल रहे थे। कुछ प्यास मालूम हुई। उन्होंने नौकर को आवाज़ दी। नौकर नहीं था, खुद उनकी पत्नी पानी लेकर आई। बिलवासी मिश्र को आना था, यदि ना आए तो वही शाम आज थी, हफ्ते का अंतिम दिन। कल ढाई सौ रुपये या तो गिन देने गिन देना है या सारी हैकड़ी से हाथ धोना है। ये सच है कि कल रुपया ना आने पर उनकी स्त्री उन्हें या कहीं रुपए का प्रबंध वह ना कर सके तो शब्दार्थ थे बच्चों इसमें प्रबंध का मीनिंग होता है इंतज़ाम, खुक का मतलब होता है खाली, हैकड़ी का अकड़, डामल फांसी, आजीवन कारावास या दंड देना किसी को या देश निकाला मतलब देश से निकाल देना। उधेड़ बिन होती है दुविधा। अब इसके क्वेश्चन आंसर दे, देख लेते हैं हम लोग। गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो पहला क्वेश्चन है बच्चों, पैसों का इंतजाम न होने पर लाला झाऊलाल को कौन सी चिंता सता रही थी? तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है प्रश्न। आंसर नंबर वन में आप लिखेंगे, प्रश्न अपनी प्रतिष्ठा का था और अपने घर में अपनी साख का था, इसलिए पैसों का इंतजाम न होने पर लाला झाऊलाल को चिंता सता रही थी। ठीक है, उनकी अपनी प्रतिष्ठा का सवाल था और अपने घर में अपनी साख का था कि किस तरह से वो अपनी साख को बचाएं, इस बात की लाला झाऊलाल को चिंता सता रही थी। क्वेश्चन नंबर दो है बच्चों, लाला जी के मित्र पंडित बिलवासी जी ने उनसे क्या वायदा किया? तो इसका आंसर आप यहाँ से लिखेंगे, उन्होंने, आप लिखेंगे उन्होंने कहा मेरे पास है तो नहीं, पर मैं कहीं से मांग जांच कर लाने की कोशिश करूँगा और अगर मिल गया तो कल शाम को तुमसे मकान पर मिलूँगा। ठीक है, ये वादा किया था, तो ये लिख देना आप आंसर worksheet से। अब क्वेश्चन नंबर थ्री है, लाला जी ने नौकर को आवाज़ क्यों दी? तो देखिए इसका आंसर आप लिखेंगे, लाला जी जब शाम को छत पर टहल रहे थे तब उन्हें प्यास लगी, इसलिए उन्होंने नौकर को आवाज़ दी। अब क्वेश्चन नंबर फोर है बच्चों, गतिविधि। क्या आपने कभी, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है जब आप किसी से कोई वायदा करके उसे पूरा कर पाने की स्थिति में ना हो? अपना पूरा अनुभव लिखिए। तो देखिए मैंने यहाँ एक बात लिख दी है, आप ये भी लिख सकते हैं, अपना कोई और अनुभव भी लिख सकते हैं। एक बार की बात है, मेरी एक सहेली ने मुझसे कुछ पैसे मांगे और मैंने भी उसे पैसे देने का वादा कर लिया, कर दिया। ठीक है, अब आगे, लेकिन मैं उसे समय पर पैसे नहीं दे पाई क्योंकि वे पैसे किसी और काम में खर्च हो गए, इसलिए मुझे बहुत शर्मिंदगी हुई। ठीक है, यहाँ लिखेंगे शर्मिंदगी हुई। जब मुझे अपनी सहेली से माफ़ी मांगनी पड़ी क्योंकि मैं वायदा करके भी समय पर उसके काम ना आ सकी। तो ये लिख देंगे आप आंसर, मैंने आंसर लिखा। और अगर आप कोई और अनुभव लिखना चाहते हैं जो आपके साथ हुआ है तो आप वो अनुभव भी लिख सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, आपकी worksheet सॉल्व हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.